नमस्कार, Next9news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। राजस्थान की सियासत में आज का दिन बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। दरअसल आपको बता दें, ये वही तारीख है 11 जून, जिसे लेकर ये दावा किया जा रहा था कि आज राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम और स-, Congress नेता sachin pilot Congress को झटका देते हुए अपनी नई पार्टी का ऐलान कर सकते हैं। आज राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम sachin pilot के पिता राजेश पायलट की पुण्यतिथि है। ऐसे में ये तारीख उनके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। जहां एक और इस बात पर लगातार सस्पेंस बना हुआ है कि क्या वाकई sachin pilot आज अपनी नई पार्टी का ऐलान कर देंगे, तो इसी बीच ashok gehlot का एक बड़ा कदम sachin pilot के समर्थन में देखने को मिल रहा है। आपको बता दें, राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje पर ashok gehlot ने हमला बोल दिया है। जिस तरीके से ashok gehlot ने हमला बोलते हुए vasundhara raje पर निशाना साधा है, उसे देखकर यह लग रहा है कि अब ashok gehlot भी चाहते हैं कि sachin pilot Congress का साथ ना छोड़ें, sachin pilot नई पार्टी का ऐलान ना करें और उनका ये बयान सीधे-सीधे नाराज पायलट के समर्थन में माना जा रहा है। क्या कुछ vasundhara raje को लेकर ashok gehlot ने कहा है, अब वो आपको बताते हैं। तो आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje के कार्यकाल में हुए भ्रष्टाचार के मामलों की जांच पर ashok gehlot ने बयान दिया। दरअसल आपको बता दें कि sachin pilot की दौसा में रैली आज होने वाली है और इससे पहले सीएम ashok gehlot ने vasundhara raje पर हमला बोला। vasundhara raje पर हमलावर होते हुए ashok gehlot कहते हैं, vasundhara raje के खिलाफ सारे मामलों की जांच हो चुकी है, कोई भी मामला पेंडिंग नहीं है। ये मुद्दा sachin pilot ने उठाया था और ashok gehlot को निशाने पर ले रखा था। पायलट ने एक बार अपनी ही सरकार के खिलाफ अनशन किया और बाद में जन संघर्ष यात्रा निकाली। हर बार वे कहते आए कि Congress सरकार ने vasundhara raje के कार्यकाल में हुए हजारों करोड़ के घोटाले की जांच नहीं कराई। अब ashok gehlot ने ताजा बयान दिया। ashok gehlot कहते हैं कि vasundhara raje की सरकार में हुए सारे मामलों की जांच हो गई और उनका निस्तारण भी हो गया। अगर कोई मामला बाकी रह गया तो कोई भी व्यक्ति आगे आकर बताए। गहलोत ने कहा, अगर कोई मामले अ, में ये बताएगा कि जांच के लिए अभी भी वो तैयार हैं। दरअसल आपको बता दें कि ashok gehlot ने vasundhara raje पर हमलावर होते हुए ये बयान दिया है और ये साफ कर दिया कि जो पायलट लगातार ये बयान देते हुए नजर आ रहे थे ashok gehlot को लेकर कि vasundhara raje की सरकार में हुए भ्रष्टाचार के मामलों की जांच नहीं हुई है, उस पर अब ashok gehlot ने साफ कर दिया कि sachin pilot की नाराजगी की जो वजह थी, जो तीन मांगे थी, उसमें से एक मांग को पूरा किया जा चुका है। ऐसे में कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि ashok gehlot नाराज sachin pilot को यह आश्वासन दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप पार्टी के साथ बने रहे, जो भी मांगे हैं वो जल्द पूरी होंगी। लेकिन sachin pilot के समर्थन में ashok gehlot का बयान सियासी मायने निकालने पे मजबूर कर रहा है। दावा किया जा रहा है कि ashok gehlot अब अपनी कुर्सी को बचाने के लिए sachin pilot के सामने झुकते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखना यही होगा कि ashok gehlot के इस बयान के बाद क्या sachin pilot की नाराजगी दूर हो पाती है या नहीं। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी ऐसी ही तमाम अपडेट के लिए आप देखते रहें Next9news। नमस्कार।